बस हमको थोड़ा सा टाइम दीजिए, हम बस एक ट्राई मारना चाहते हैं। जो साल भर में कुछ नहीं होना तो आप जैसा चाहते हैं वैसा करेंगे पापा।
किसी ने खूब कहा है कि पहले डिसीजन लो, उसके बाद उस डिसीजन को सही प्रूव करो। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में धोनी ने बिहार के लिए अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू किया। धोनी के दोस्त आमिर हाशमी एक लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, उन्होंने भी उसी मैच में अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू किया। धोनी के तरह उन्हें भी खड़गपुर रेलवेज में स्पोर्ट्स कोटा के अंडर नौकरी मिला था। आमिर आज भी रेलवेज में नौकरी कर रहे हैं और महेंद्र सिंह धोनी। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, आप लोगों के लिए एक बहुत ही स्पेशल मैसेज है। महेंद्र सिंह धोनी का जन्म सात जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी को झारखंड के रांची शहर में हुआ, जो पहले बिहार का हिस्सा था। पिता पान सिंह धोनी रांची के मेकॉन स्टेडियम में पंप ऑपरेटर थे और मां देवकी देवी एक हाउसवाइफ हैं। धोनी के माता पिता उत्तराखंड के रहने वाले थे। काम के सिलसिले में साल उन्नीस सौ चौंसठ में पिता को रांची आना पड़ा। इनकी फैमिली एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है। धोनी ने बचपन में अपने पिता का स्ट्रगल देखा था। उनका बचपन एक बेडरूम वाले फ्लैट में बीता। उन्होंने अपनी स्कूलिंग डी ए वी जवाहर विद्या मंदिर शामली से की। झारखंड में उस वक्त फुटबॉल फेमस था। धोनी को भी शुरू से फुटबॉल खेलने का शौक था। साल उन्नीस सौ तिरानवे में जब धोनी सिक्स स्टैंडर्ड में थे, तब स्कूल क्रिकेट टीम के विकेट कीपर को उनके पेरेंट्स ने पढ़ाई पे फोकस देने के लिए क्रिकेट छोड़ने को कहा। स्कूल के पी टी टीचर केशव बनर्जी ने धोनी को गोल कीपिंग करते देखा और उन्हें स्कूल टीम के लिए विकेट कीपिंग करने के लिए पूछा। अच्छे विकेट कीपिंग स्किल्स और डेडिकेशन टुवर्ड्स गेम की वजह से वो कमांडो क्रिकेट क्लब में अब रेगुलर थे। क्लब लेवल पे अच्छे परफॉर्मेंस के बाद उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे अंडर सोलह वीनू मांकड़ ट्रॉफी के लिए उन्हें स्टेट टीम में शामिल किया गया। इस टूर्नामेंट में धोनी का शानदार प्रदर्शन था। उसी साल इंटर स्कूल टूर्नामेंट में शब्बीर हुसैन के साथ ओपनिंग करते हुए तीन सौ अठहत्तर रन की पार्टनरशिप की। उस इनिंग्स में धोनी ने डबल सेंचुरी मारा। हर लोकल न्यूज और अखबार में धोनी के चर्चे थे। जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे में देवल सहाय ने धोनी को सेंट्रल कोल लिमिटेड में स्पोर्ट्स कोटा के अंडर नौकरी ऑफर किया। स्टाइपेंड दो हज़ार दो सौ, अमूमन स्टाइपेंड दो हज़ार था, लेकिन एक मैच विनिंग प्लेयर होने के नाते उन्हें दो सौ रुपये एक्स्ट्रा मिल रहे थे। फैमिली को थोड़ा फाइनेंशियल हेल्प मिल जाएगा, इस वजह से धोनी ने उस जॉब ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया। बिहार अंडर नाइनटीन टीम में उनका सिलेक्शन हुआ। उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे अंडर नाइनटीन कूच बिहार ट्रॉफी के पांच मैच के सात इनिंग्स में उन्होंने एक सौ छिहत्तर रन बनाए। एवरेज परफॉर्मेंस के वजह से उनका ना ही अंडर नाइनटीन ईस्ट जोन ना ही एम ए चिदम्बरम ट्रॉफी के लिए रेस्ट ऑफ इंडियन टीम में सिलेक्शन हुआ। अगले साल कूच बिहार ट्रॉफी में चौरासी रन के महत्वपूर्ण पारी के बदौलत बिहार को फाइनल्स तक पहुंचाया, लेकिन फाइनल्स में पंजाब ने बिहार को बुरी तरह हराया। उस टूर्नामेंट के नौ मैच के बारह इनिंग्स में धोनी ने चार सौ अट्ठासी रन बनाए। सी के नायडू ट्रॉफी के लिए under nineteen east zone team में उनका सिलेक्शन हुआ, लेकिन चार मैच में वो सिर्फ संतानवे रन बना पाए। परमजीत सिंह, जो बचपन में धोनी के साथ क्रिकेट खेलते थे, रणजी ट्रॉफी डेब्यू के कुछ दिन पहले बहुत ही मेहनत से उन्होंने धोनी के लिए बीट ऑल स्पोर्ट्स का स्पॉन्सरशिप लाया।
अठारह साल की उम्र में बारह जनवरी दो हज़ार को आसाम के अगेंस्ट अपना फर्स्ट क्लास डेब्यू किया। इस मैच में उनके साथ ही आमिर हाशमी का भी डेब्यू हुआ। डेब्यू मैच के दो इनिंग्स में धोनी का स्कोर था चालीस और अड़सठ रन not out. पूरे टूर्नामेंट के पांच मैच के दस इनिंग्स में उन्होंने दो सौ तिरासी रन बनाए with an average of thirty one point four four, जिसमें एक अर्धशतक शामिल था। दुलीप ट्रॉफी दो हज़ार एक में उनका ईस्ट जोन टीम में सिलेक्शन हुआ। किसी कारण धोनी के सिलेक्शन की news cricket association of Bihar Dhoni तक नहीं पहुंचा सकी, जिसकी वजह से टूर्नामेंट का पहला मैच वो नहीं खेल सके। साल दो हज़ार एक में साउथ ईस्टर्न रेलवेज के क्रिकेट टीम में एक विकेट कीपर की जरूरत थी। अनिमेश कुमार गोंगली ने स्पोर्ट्स कोटा के अंडर धोनी को खड़गपुर रेलवेज में नौकरी ऑफर किया। दो हज़ार दो तीन में रेलवेज और ईस्ट जोन के तरफ से उनका शानदार प्रदर्शन था, लेकिन क्रिकेट और जॉब वो एक साथ हैंडल नहीं कर पा रहे थे। उन्होंने देखा कि उनके गेम पे असर पड़ रहा है, तो उन्होंने अपने लाइफ का एक बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया, जो आमतौर इस दुनिया में सिर्फ चंद ही लोग ले पाते हैं। जॉब की सिक्योरिटी और हर महीने आती इनकम को ना बोलना बहुत ही मुश्किल होता है। आमिर हाशमी जो धोनी के साथ खड़गपुर रेलवेज में नौकरी कर रहे थे, शायद उन्हें अपनी क्रिकेट पे उतना भरोसा नहीं था या वो उस जॉब से मिल रहे कुशन को छोड़ना नहीं चाहते थे। लेकिन धोनी ने एक डिसीजन लिया, कैलकुलेटिव डिसीजन, कि अगर जॉब की सिक्योरिटी में रह गए तो सिर्फ रणजी खेलते रह जाएंगे। उन्होंने अपने आप को एक साल का वक्त दिया, एक फाइनल ट्राई। साल दो हज़ार तीन चार सीजन में धोनी ने खूब रन बनाए। लकीली उस वक्त बी सी सी आई ने talent resource development wing T R D W organise किया, जिसका काम छोटे शहर के टैलेंट को खोजना था। साल दो हज़ार तीन में प्रकाश पोद्दार ने जमशेदपुर में एक मैच के दौरान धोनी की बैटिंग देखी। उनकी बैटिंग से इंप्रेस होकर उन्होंने टी आर डी डब्ल्यू को रिपोर्ट किया। दो हज़ार तीन चार सीजन में अच्छे परफॉर्मेंस के वजह से जिम्बाब्वे और कीनिया टूर के लिए उन्हें इंडिया ए टीम में शामिल किया गया। जिम्बाब्वे के खिलाफ मैच में धोनी ने गजब की विकेट कीपिंग स्किल्स दिखाई, सात कैचेज और चार स्टंपिंग्स। ट्राई नेशन सीरीज में पाकिस्तान ए के खिलाफ दो सौ तेईस रन के लक्ष्य को चेस करते हुए धोनी ने सत्तर रन मार के टीम को मैच जिताया। अगले दो मैच में पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने एक सौ बीस और एक सौ उन्नीस रन not out बनाया। ट्राई सीरीज के सात मैच में धोनी ने तीन सौ बासठ रन बनाए with an average of seventy two point four zero, जिसमें दो शतक और एक अर्धशतक शामिल था। इस परफॉर्मेंस ने उस वक्त के इंडियन कैप्टन सौरव गांगुली और बहुत सारे फॉर्मर प्लेयर्स का अटेंशन गेन किया और आखिरकार जिसका हर इंडियन क्रिकेटर को इंतजार रहता है, दो हज़ार चार पांच बांग्लादेश सीरीज के लिए उन्हें इंडियन टीम में शामिल किया गया। तेईस दिसंबर दो हज़ार चार को अपना ओ डी आई डेब्यू किया। डेब्यू पे वो जीरो पे रन आउट हो गए, लेकिन अपने पांचवें ओ डी आई में उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ एक सौ अड़तालीस रन बना के इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने आगाज का ऐलान कर दिया। दो हज़ार सात टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जब दिग्गज प्लेयर्स ने कहा कि ये फॉर्मेट उनके लिए नहीं है, तब कैप्टनशिप धोनी को दिया गया। यंग इंडियन टीम को लीड करते हुए धोनी ने पहला T twenty world cup India को जितवाया। दो हज़ार ग्यारह वर्ल्ड कप इंडिया को टेस्ट में नंबर वन साइड बनाया। दो हज़ार तेरह चैंपियंस ट्रॉफी, चार बार सी एस के को I P L titles.
यहां पर दो बातें आपको बोलना चाहूंगा। पहली बात, ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान में सिर्फ एक एक्स्ट्रा का फर्क होता है। कभी भी लाइफ में आपके सामने अपॉर्चुनिटीज आए ना, तो पहले हाँ बोल दें, उसके बाद देखें कि वो कैसे होगा। धोनी ने हमेशा अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब किया। स्कूल क्रिकेट टीम के कीपर के जगह टीम में उनको मौका मिला। रणजी ट्रॉफी टीम में डेब्यू के बाद टीम के कैप्टन जो कीपर भी थे, उन्होंने अपने वर्कलोड को मैनेज करने के लिए धोनी को रेगुलर कीपिंग करने को कहा। जुलाई दो हज़ार चार में इंडिया ए टीम में दिनेश कार्तिक को अचानक सीनियर इंडियन टीम के लिए कॉल आया और धोनी, जिनको इस सीरीज पे as a reserve wicket keeper भेजा गया था, उन्हें रेगुलर विकेट कीपिंग करने को मिला। और दो हज़ार सात टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जब कप्तानी के लिए टीम ने उन्हें अप्रोच किया तो उन्होंने तुरंत हाँ बोल दिया। कभी भी किसी भी मौके पे उन्होंने ना नहीं बोला। ये नहीं सोचा कि क्या होगा, कैसे होगा। उन्हें अपने आप पे पूरा भरोसा था। रिजेक्शन भी मिली, लेकिन बाउंस बैक करके हर मौके पे चौका मारा। दूसरी बात, एक डिसीजन आपकी जिंदगी बदल सकती है। धोनी ने जॉब छोड़ के अपना पूरा फोकस क्रिकेट को दिया और वहीं उनके दोस्त आमिर हाशमी ने वो डिसीजन नहीं लिया। और आज देखिए इस वीडियो का टाइटल क्या है। लोग सोचते होंगे कि धोनी इतने सक्सेसफुल कैसे बने और वो इतने पावरफुल हिटर कैसे हैं। पावरफुल हिटर का तो सीधा जवाब है कि उनके पूर्वज उत्तराखंड से हैं, तो पहाड़ी का जीन उनमें है, स्ट्रेंथ वहां से आता है। और सक्सेसफुल होने का what I personally feel, ये दो क्लिप्स देखिए मूवी से।
रात को निकलना होगा हमको।
दो दिन से आपका तबीयत भी ठीक नहीं है।
हम क्या करते हैं,
पंप ऑपरेटर है।
इसीलिए तुमको पढ़ने को बोलते रहते हैं। हमारे इतना बनकर मत रह जाना।
बचपन में उन्होंने अपने पिता का स्ट्रगल देखा और एक बेटा या बेटी जब पेरेंट्स का अपने बच्चों के लिए सेक्रीफाइस देखता या देखती है तो एक बर्निंग डिजायर खुद ब खुद अंदर आता है कि अपने पेरेंट्स को वो लाइफस्टाइल देना है जो वो डिजर्व करते हैं। इसके बाद उस प्रोसेस में वो जो इंसान बनता है ना, वो एक ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान का फर्क बयां करता है। तो ये थी कहानी एक ऐसे खिलाड़ी की जिसने अपने हार्डवर्क, डेडिकेशन, सिंप्लिसिटी से एक ऐसे शहर जो मेंटल असाइलम के लिए फेमस था, उसे अब अपने काम से फेमस किया। इंडियन टीम को अट्ठाईस साल बाद वर्ल्ड कप जिताया और कितने ही लोगों के लिए इंस्पिरेशन बने। पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को इंटरनेशनल क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से रिटायरमेंट ले लिया। तो हम लोग प्रे करते हैं धोनी आगे जो भी करें उसमें उन्हें सक्सेस मिले। इस वीडियो से आपने क्या सीखा नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें। हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपनों का।